Hello Friends, आज हम Mathematics करेंगे पोर्थ क्लास की Mathematics है तो ये पोर्थ क्लास की बच्चब लिए बहुत अच्छी है Grow with Composite Mathematics आज हम ये करेंगे Page number है 226 और Second Question है Part B है और हम चली पहले मैं आपको करके दुखा हाँ, तो तीन सो है, यहां पे, पहले मैं आपको करते लिखर, तो पहार मैं आपको बताओ अब ही क्विश्चन, खतम हो गया, अब मैं आपको पताते हूं कि यह मैंने क्या किया है, और कैसे किया है देखें, हम अज़ कर रहे थे आपके सामने, find the area of square, whose side is given below और हम यह कर रहे थे, शायद आपको समझा जाए, तो यह है 300, पहले हमने area of square, क्योंकि square का निकाल रहे हैं area, area square का निकाल रहे हैं area, area जो है, area यह है square का, तो यहाँ पर हमने इसकी वो side को side लिखेंगे, फिर उसके बाद से multiply कर देखेंगे, और answer आपके सामने, सामने आ जाता है, क्योंकि जब हमने area of square लिखा, एक और पर दिखा देखेंगे, चलिए हो, एक और पर दिखा देखेंगे, एक और पर दिखा, ठिक, area of square लिखेंगे, फिर उसके बाद कॉमा, फिर यही इसका वो है, side equal side, not equal, it is multiplied, side into side, फिर हम, फिर इसका answer हम multiplied के भी देख सकते हैं, 1.25, 1.25, 1.25, 5525, 22 अब इसका answer लिखते हैं, हम 15.6 156.25 इसका आगर अगर आपको यह समझ आ गया है तो हमारी वीडियो को लाइक, सिस्क्राइब और शेयर करें यहां तक चाहे वहां तक पहुचाए और इसमें हमारा साथ दे